नमस्कार दोस्तों उम्मीद है कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे आज के वीडियो में हम बात करेंगे ICI Bank के Cardless EMI Option के बारे में इस वीडियो में हम पूरी डिटेल में बात करेंगे कैसे आप इस Cardless EMI का Benefit उठा पाएंगे क्या कि इसके Time and Conditions रहेंगे क्या कि इसके Eligibility Criteria रहेंगे और कैसे इसको आप Apply कर पाएंगे तो मैं सबसे पहले बता दूँ कि ये First Bank है हमारे भारतवर्स में जिसने हमें ये Offer और ये Facility दी है कि आप Cardless EMI का Use करके यानि कि Cardless यानि Without Credit Card debit card के आप EMI में कोई भी प्रोडेक्ट खरीच सकते हैं कोई भी चाहे हो grocery आइटम हो या आपके Digital Gallery से कोई laptop, camera, whatever जो भी आप खरीचना चाहें वो सारे चीज़े आप Without Credit Card, debit card के भी खरीच सकते हैं और साथ ही साथ मैं उसे No EMI Cost पे भी Convert कर सकते हैं यह जो offer है totally digital mode of payment है तो इसमें किसी भी documentation के आपकी जरुवत नहीं पड़ेगी और अगर मैं overall बोलू तो इसमें जो इन्होंने लिखा है first bank of country to offer this facility customer can buy high value items just by using mobile phone and pen or lack of pre-approved customer can instantly convert high value transaction into no EMI cost अब मैं सबसे पहले आपको benefit बता देता हूँ कि देखो इसमें सबसे पहले benefit यह रहेगा इसका cardless EMI का इसमें no cost EMI रहेगा without using a card दूसरा no processing fees कोई processing fees नहीं रहेगा digital process होगा totally कोई कागज कारवाई नहीं होगी कोई physical copy यह documentation देने की जरूवत नहीं है मतलब limit की कोई transaction की कोई limit नहीं है उसमें एक लाग दो लाग कितने का भी हो सकते है maximum इसमें 10 लाग तक का दे रखाए एक लाग से लेके 10 लाग तक की आप बीच में कर सकते हैं 40-50 जार का भी चलेगा वट अकर 10 लाग maximum capping है इसमें और flexible tenure रहेगा कि इसको आप EMI में चाहे convert कर सकते हैं 15 मैंने तक का भी कर सकते हैं 3 to 15 मन्स के अंदर इसको convert कर सकते हैं और exclusive convince रहेगा मतलब bank और जो others वो है offers के साथ जो इनके service provider है उनके साथ अब मैं इसका आप जैसे site पर आएंगे और cardless EMI पर click करेंगे तो आपको इसमें बहुत सारी चीज़े देखने को मिल जाएगी मैं साथ में एक चीज़ आपको बताते चलूँ कि आप कैसे अपनी eligibility चेक कर सकते हैं तो उसके लिए simple है अगर आप आपका भी account आपका भी खाता ICICI bank के अंदर है और आप ग्रहाग हैं ICICI bank के तो simply आपको क्या करना है register mobile से जो आपका register mobile है bank में उसमें से आपको SMS करना है आपको simply SMS करना है CF और इसको भेज़ देना है 56767666 पे फिर से मैं repeat कर देता हूँ और screen पे लिख दूँगा मैं आपको MI को चेक करने के लिए आपको SMS करना है अपने register mobile से mobile के section में जाके भी check कर सकते हैं ठीक है अगर इसके जैसे मैं section में आया तो वहाँ पे लिखा कि कैसे आप product select कर सकते हो क्या इसकी process रहेगा देखे overall मैं आपको यह बता दूँ कि जो overall जो इसकी settings जो cardless payment की benefit आपको यह देखने को मिलेगा कि suppose आपको कहीं गए emergency में और आपको कोई product लेना है और तो उसमें आपको इसमें यह नहीं है कि आपको credit card होना जरूड़ी या debit card होना जरूड़ी है आप इसमें भी बिना credit debit card का भी EMMI में convert कर सकते हैं और आपको सारी सहुलियत दी जाएगी जैसे flip card या others में आप purchase करते हैं इसमें भी आपको 14th 14 दिन का एक waiting period मिलेगा जिसमें आप उसको goods को जो भी है अगर आपको लगता है कि वो suitable नहीं है या इसके अंदर कोई default है उसको आप return भी कर सकते हो EMMI में convert होने के बाद भी 14 दिन के अंदर लेकिन और यह totally जो रहेगा OTP-based रहेगा पूरा process जो approval होगा totally OTP-based रहेगा और और भी चीज़ है मैं अगर इसके partners के बाद करूँ कि इसमें कौन-कौन से इसमें partner देखने को मिलेंगे आप इसमें Lenovo आपको देखने को मिलेगा Microsoft हो गया, Tosiva होगा Vivo हो गया, Carrier हो गया Wallful हो गया, Nokia हो गया Oppo हो गया, Jio हो गया जो retail वेगर है वहाँ पे आपको brand partner तो है retail के अंदर Chroma, Reliance, Digital, Jio और भी बहुत सारे चीज़ है यह और भी wide हो सकते हैं जो important है यह list आपके screen पे आपको देख रही होगी आप इनके store पे visit करके simply आपको भी product select करिए और उसको no EMI cost पे कर सकते हैं convert, maximum 10 lakh है minimum आप कितने भी कर सकते हैं 10,000 से मतलब minimum 10,000 और maximum 10 lakh है, sorry 10,000 तक कि आपको पहले कोई ने कोई value तो लेनी पड़ेगी, 10,000 के उपर और maximum 10 lakh तक का अब मैं आपको बताओं कि ये काम कैसे करेगा तो मैं ये भी आपको detail बदात होगी how to work, कैसे आप इसको convert कर सकते हैं EMI विगरा में देखिए ये जो option है काफी convenient है उन लोगों के लिए जिनके पास कोई credit card नहीं है और वो ऐसे ऐसे चीज़े ढूंड रहे हैं कि बिना credit card के उनको इस उहलित मिल जाए अब साथ ही साथ में आपको इसमें बहुत सारी और benefit देखने को मिलेगी offers लिगरा जे pre-approved offer मिल सकते हैं अगर आपके alone time पे होता है तो आप उसे उस पे कह गयता है credit card या other options भी आपको benefit देखने को मिलेगा आप सबसे important part हमारे वीडियो का वो है most important term and condition जो है MITC इसमें देखिए जो overall बताऊं तो simply इसमें सारे चीज़े बता रहे हैं कि cardless EMI क्या होगा, borrower क्या होगा business day क्या हैगा, civil हाँ इसमें एक चीज़ सबसे important है कि आपको ध्यान रखना है कि जो civil है अगर आप time पे payment नहीं करेंगे जो civil आपके credit वीरो है हमारे वहाँ पे आपके data वहाँ पे सिधा फैच कर देंगे अगर आप time पे payment नहीं करेंगे तो आपके credit score पे या civil पे इसका impact पढ़ सकता है इसलिए जो भी चीज़ आप EMI में convert करें जो भी चीज़ परचेस करें 10 to 1 lakh के अभीज में ये ध्यान में रखके करें और ये जरूर ज्यान लिए कि अगर आप एक भी payment मिस करेंगे तो आपकी credit score पे ये impact पढ़ेगा और बाद में कहीं ने कहीं आपको ये दिक्कते हो सकती है तो जो भी चीज़ करें ध्यान और सोच समझ के करें जब ये more term and condition है इसको तो जरूर पढ़े क्योंकि ये बहुत important है without term and conditions की तो मैं कभी भी आपको recommend नहीं करता कि आपको ये चीज़े purchase करें या signature करें आप इसमें customer क्या है और आपके इनके partners क्या है ECS क्या है EMI क्या है और इसमें एक सबसे अच्छी facility ये है मैं आपको बता दूँ कि आप चाहे तो इसको add to debit option भी use कर सकते है यानि national automated clear and house का भी use कर सकते है ताकि month के end पे जो आप fixed date होगा उसमें automatically आपके bank से transaction से कर सकता है या आप direct pay भी कर सकते है EMI option में convert करने के बाद और totally जो रहेगा ये OTP base रहेगा क्योंकि मैं आपको बार-बार बोल रहा हूँ कि OTP base इसलिए है कि इसका जो cardless EMI option है इसमें totally OTP base ही है और बाकी जो इसमें जो documentation है pen card, pin, RBI के जो details है इसमें सारे most important common condition में इनोंने बता रहेगे कि pen card के requirement आपको सबसे जाता है और इसी में एक पांचपा section आपको देखने के मिलेगा payment and cancellation का यहाँ पे जैसे मैंने पहले ही बीच में वीडियो में बताया था कि कोई भी स्वान अगर आप खरिते हैं 14 दिन के अंदर आपको एक availing facility मिलते है कि आप उसको return कर सकते हैं cancel कर सकते हैं या आपको लगता कि उसमें कोई default है तो उसको cancellation rise करवा सकते हैं लेकिन after 14 days आप ये चीज़े नहीं कर पाएंगे आपको ये facility नहीं मिलेगी तो एक बहुत ही अच्छा option है कि आप EMI में convert भी कर पा रहे हैं और 14 दिन का आपको looking period भी मिल रहा है अगर आपको सहुलियत नहीं लगे ता आप उसको cancel भी करा सकते हैं लेकिन उसमें भी इनका कुछ term and conditions होता है same यहाँ भी term condition है आपको देखने को मिलेगा साथ में payment and repayment का आप जरूर पढ़ लीजेगा कि अगर आप repayment नहीं करते हैं तो इसमें क्या आपको penalty लगीगी सारे detail आपको इसमें दे रखा है over charges और payment missing यह सारी चीजे इन्होंने term and conditions के अंदर एक separate seat है आप इस सारी detail official website में आके भी पढ़ सकते हैं बस जानने के लिए इतना ही है कि जो basic चीजे इसमें disclose किया हुए है अब मैं आपको सबसे पहले एक सबसे important बात बदा दो एक disclosure है आप जैसे नीचे आएंगे तो disclosure में इन्होंने साब चीजे simply लिखी दिया है कि जो भी आपका credit bureau है जो भी आप record होगा आपका जो भी हमसे purchase करेंगे जो इमाय में convert होगा उसको हम सिधा civil या credit bureau of India को swap दे देंगे साजा कर देंगे आपका detail तो यह simply in term and condition दे रखा है इन्होंने कि without permission तो नहीं बड़ जवाब term and conditions पढ़ेंगे तो उसमें यह चीजे लिखे होंगे तो यह सारे चीजे हैं overall सब कुछ है इस वीडियो में इतना ही है और EMI का अगर आपको detail में जानना हो तो आप इसके official site पर आके भी पढ़ सकते हैं